Fundamentals of electric circuits, unit number two, resistor. सबसे पहले मैं Resistors की डेफिनेशन लिखूंगा। A device used to oppose flow of electric current, कि ऐसी डिवाइस जो electric current के फ्लो को डिस्टर्ब करे या अपोज करे, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं एक डिवाइस बनाता हूँ। अब मैं कहता हूँ इधर से एक एम्पेयर का current आ रहा है, ठीक है, उसको मैं इस डिवाइस में से गुजारने लगा हूँ और ये काम क्या करती है, oppose the flow of electric current, मतलब ये जो current ओरिजिनल आ रहा होता है उसकी वैल्यू को अपने अंदर से गुजार के कम कर देती है। तो फॉर एग्जांपल एक एम्पेयर का current आ रहा है, जब वो इस बॉक्स में से गुजरा तो उसके अंदर 0.5 एम्पेयर current रह गया, ठीक है। इस डिवाइस का नाम है Resistors, जो कि अपने अंदर से current को गुजार के उसका वैल्यू कम कर देती है। अब डिवाइस के अंदर ऐसा क्या है जो current की वैल्यू को कम कर देता है? डिवाइस के अंदर एक रुकावट है, ठीक है, डिवाइस के अंदर रुकावट है और इस रुकावट को हम Resistance का नाम देते हैं। तो Resistance की भी मैं डेफिनेशन लिखता हूं। It is a ability to oppose flow of electric current. ये सलाहियत है, ये एबिलिटी है किसकी, Resistors की, कि वो electric current को अपोज करता है। कि जब एक एम्पेयर current इसके अंदर से पास हुआ तो आगे इसको Resistance मिली। Resistance क्या है, एक एबिलिटी है, एक सलाहियत है Resistors की कि वो electric current को कम कर दे अपने अंदर से गुजार कर। अब, अब मैंने तो ये डिवाइस से आपको बताया है एक एग्जांपल, लेकिन Resistance दुनिया में मौजूद हर मैटर में होती है। वो ज़ीरो से लेकर इन्फिनिटी तक होती है in ideal life. Ideal life का मतलब ये होता है जिसके ऊपर लॉज और हमारी डिफरेंट डेफिनेशंस प्रूव होती हैं। प्रैक्टिकल लाइफ में ज़ीरो Resistance नहीं होती, ठीक है, ज़ीरो से ऊपर Resistance एग्जिस्ट करती है, ज़ीरो Resistance किसी चीज़ की नहीं होती। हर चीज़ में कोई ना कोई तो Resistance होती है। फॉर एग्जांपल अब मैं कहता हूँ कि मैंने एक सिल्वर वायर ली, सिल्वर वायर ले ली, ठीक है। मैंने कहा इसके अंदर से करंट जा रहा है, ठीक है। ये कितना करंट है, टू एम्पेयर करंट है, ठीक है। अब मैं कहता हूँ कि यार मुझे ना इधर आउटपुट पे, ये आउटपुट होती है, हम मुझे आउटपुट पे वन एम्पेयर करंट चाहिए, तो मैं इस इसके रास्ते में एक Resistance डाल दूंगा, ठीक है। जो Resistance इस टू एम्पेयर करंट में से कुछ करंट खा लेगी और फिर बाकी करंट आगे भेज देगी, जो कि वन एम्पेयर का करंट होगा जो मुझे चाहिए होगा। Resistance का मेनली यही काम होता है। चलें अब इसका फॉर्मूला देख लेते हैं। सो Resistance का फॉर्मूला है R is equals to rho L over A। इनमें मैंने जितने भी अल्फ़ाबेट्स इस्तेमाल किए हैं मैं लाइन बाय लाइन इसको आपको बताऊंगा ये है क्या। आर फॉर Resistance. अब Resistance क्या है हमें पता है कि ability of a resistor to oppose electric current, के डिवाइस है जो Resistor है उसके अंदर से जो electric current flow होता है उसको कम करने की सलाहियत को Resistance का नाम दिया जाता है, ठीक है। अब मैं एक कॉपर वायर बनाता हूँ, कॉपर वायर जो हमारे घरों में भी वायरिंग के लिए यूज़ होती है। अब मैंने आपको बताया था कि दुनिया में जितनी भी मैटर हैं उसकी कोई ना कोई Resistance होती है, इस कॉपर वायर की भी कोई ना कोई Resistance है, ठीक है। उसको मैंने आर नाम दे दिया, ठीक है। उसके बाद इसकी कोई ना कोई तो लेंथ है ना, फॉर एग्जांपल इसकी लेंथ कह देता हूँ थ्री सेंटीमीटर है, तो वो L is equals to length, ठीक है। उसके बाद इसका कोई ना कोई तो एरिया होगा, एरिया इसका मैं कह देता हूँ टू मीटर स्क्वायर है, तो ए फॉर एरिया, ठीक है। अब Resistance का इस चीज से क्या ताल्लुक है? Resistance का इसके साथ बहुत बड़ा ताल्लुक है। वो कैसे है आइए जानते हैं। अब देखें जितनी बड़ी लेंथ होगी, अब देखें ना मैंने बताया कि हर चीज़ में कोई ना कोई तो Resistance होती है, ठीक है। जितनी भरी लेंथ होगी उसके अंदर उतनी रुकावटें पैदा होंगी। ये येलो कलर से मैं रुकावटें बना रहा हूँ, ठीक है। जितनी भरी लेंथ होगी उसमें उतनी ही रुकावटें होंगी। तो इससे हमें पता चला आर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है लेंथ के, मतलब जितनी ज़्यादा Resistance होगी और उतनी ज़्यादा ही लेंथ होगी। या ऐसे भी कह सकते हैं जितनी ज़्यादा लेंथ होगी उतनी ज़्यादा ही Resistance होगी, क्योंकि आपस में ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का मतलब होता है एक चीज़ बढ़ रही है तो दूसरी चीज़ भी बढ़ेगी, ठीक है।
अब दूसरी तरफ, अब मैं एरिया की बात करता हूँ। एरिया में मैं ज़रा पाइप को ज़रा बड़ा बना देता हूँ और मैं उसके अंदर Resistance वही रखता हूँ, मतलब ये येलो कलर से मैं Resistance बना रहा हूँ, ठीक है। अब देखो इसमें से CurrentFlow करेगा, ये रेड से current है तो उसको कितनी ज़्यादा Resistance मिल रही है। अब इसमें से CurrentFlow कर रहा है, उसको बहुत कम Resistance मिल रही है, ठीक है। ये येलो कलर से मैंने Resistance बनाई हुई है, ठीक है। इस तो इसमें से CurrentFlow किया उसको Resistance ज़्यादा मिली, इसमें से CurrentFlow किया उसको Resistance कम मिली। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो हमारे पास Resistance है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है एरिया के, मतलब कि अगर एरिया कम होगा तो Resistance ज़्यादा होगी, ठीक है, और अगर एरिया ज़्यादा होगा तो Resistance कम होगी, ठीक है। तो डायग्राम से एक दफ़ा दोबारा समझ लेते हैं। इसमें Resistance कम थी क्योंकि एरिया इसका बहुत ज़्यादा था, ठीक है, इसलिए current आराम से अंदर से फ्लो हो गया। इसमें एरिया बहुत कम था तो Resistance बहुत ज़्यादा थी, इसलिए current को बहुत मुश्किल हुई है इसके अंदर से गुजरने के लिए। और फिर एक नया कॉन्सेप्ट एक और ईजाद होता है जिसमें से मैं एक लिखना भूल गया हूँ कि ये रो क्या होती है। रो का नाम है resistivity. ये उस मिकदार को बताती है कि एक मटेरियल, जैसे ये वायर है, अपने अंदर से कितनी Resistance प्रोवाइड कर सकती है, ठीक है। ये जैसे फॉर एग्जांपल ये पाइप है, ठीक है, कॉपर, इसके अंदर थ्री ओहम Resistance है, मतलब ये जो क्वांटिटी बता दिया ये इसकी resistivity है कि ये मिकदार बता रही है कि कितनी अमाउंट तक ये रेजिस्ट कर सकती है फ्लो ऑफ current को, के अंदर इसके अंदर से current गुजरेगा उसको तीन ओहम का Resistance उसको मिल सकती है। तो ये थ्री जो क्वांटिटी बताई है ये इसको हम resistivity कहते हैं, और ये हर मटेरियल की अपनी होती है और वो थ्रू आउट कांस्टेंट रहती है। मतलब अगर फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ कि इस पाइप की resistivity थ्री है तो वो थ्रू आउट एंड तक थ्री ओहम ही रहेगी, थ्रू आउट एंड तक, शुरू से लेकर एंड तक उस पाइप की resistivity थ्री ओहम ही रहेगी, ठीक है। अब एक पॉइंट जो आपको याद रखने हैं Resistor, Resistance और resistivity के मुतालिक। जो कंडक्टर्स होते हैं, कंडक्टर्स आपको पता ही है जिनमें से electricity फ्लो होती है। अब electricity फ्लो होती है तो जाहिर सी बात है उसकी Resistance कम होगी, ठीक है, कंडक्टर्स की Resistance कम होगी, फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को वो कम अपोज करते होंगे, इसलिए तो वो कंडक्टर्स हैं, इसलिए तो अपने अंदर से वो करंट को गुजरने देते हैं, तो इसकी resistivity भी कम होगी। और इंसुलेटर क्या होते हैं? जो अपने अंदर से करंट को पास नहीं होने देते, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर वो पास नहीं होने दे रहे तो उसके अंदर ओपोजिशन बहुत ज़्यादा है, मुखालफत बहुत ज़्यादा है, तो उसकी Resistance बहुत ज़्यादा है, तो इसका मतलब Resistance ज़्यादा तो इसकी resistivity भी ज़्यादा होगी, ठीक है। और फिर आप मुझे कहोगे यार आपने रुकावट के बारे में तो सारा बता दिया, तो करंट उसके अंदर से गुजर कैसे रहा है? तो करंट गुजरने का भी एक कॉन्सेप्ट है जिसको नाम कहते हैं conductivity. Conductivity अपने नाम से शो हो रहा है कि गुजरने का नाम है, कि वो करंट को अलाउ कर रहा है अपने अंदर से गुजरने के लिए, ठीक है। और conductivity भी हर मटेरियल की अपनी होती है और वो थ्रू आउट फिक्स होती है। जैसे resistivity थी, resistivity क्या थी? ओपोजिशन थी। Conductivity क्या है? वो करंट को गुजरने देता है। हर मटेरियल में ये दोनों चीज़ें पाई जाती हैं, ठीक है। Resistivity भी होती है और conductivity भी होती है। अब इनके फॉर्मूलाज और यूनिट वगैरह डिस्कस कर लेते हैं ताकि आपको और बेहतर समझ आ जाए। Resistance का यूनिट होता है ओहम, ठीक है। Resistivity का यूनिट होता है ओहम मीटर, ठीक है। उसके बाद conductivity, ये ओपोजिशन टू Resistance है, ये Resistance से बिल्कुल उल्टा है, तो ये वन ओवर आर होती है, ठीक है। तो इसको हम जी भी कह सकते हैं। उसके बाद बात आती है फॉर्मूले की। जैसे मैंने पहले भी लिखा था, Resistance का formula is equal to rho resistivity इसको कहते हैं, एल लेंथ ओवर एरिया। जितनी ज़्यादा लेंथ होगी उतनी Resistance होगी, जितना ज़्यादा एरिया होगा उतनी कम Resistance होगी, और जितना कम एरिया होगा उतनी ज़्यादा Resistance होगी, ठीक है। उम्मीद कर-, करता हूँ कि आपको Resistance बहुत अच्छी तरह समझ आ गई होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में Ohm's law के साथ। अल्लाह हाफिज़।